Hi, this is Prem, welcome back to Educational Hix. वैसे आपकी स्क्रीन पर ये जो टॉपिक दिख रहा है reported speech का, ये क्लास टेंथ के एग्जाम में पूछा जाता है सिर्फ एक नंबर का। हालांकि एक एक नंबर करके बहुत सारे क्वेश्चंस ग्रामर वाले पोर्शन में मिलते हैं क्लास टेंथ के CBSE बोर्ड में। पिछले तीन सालों से इस टॉपिक को सीबीएसई ने इंट्रोड्यूस किया and I was teaching English since six years. इस एक नंबर को पाने के लिए ये वीडियो मत देखो, क्योंकि मैंने बहुत सारी शॉर्ट ट्रिक्स की वीडियो बना रखी है reported speech पर। मैं ऊपर इंफॉर्मेशन बटन पर भी, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी, आप चाहो तो यूट्यूब पर आकर reported speech by Educational Hike search कर सकते हो। बहुत सारी छोटी छोटी वीडियो reported speech पर मिल जाएगी, ये एक नंबर आपको मिल जाएगा। लेकिन मेरे पूरे छह साल के English ग्रामर पढ़ाने के करियर में मैंने reported speech को पढ़ाते टाइम जो कुछ भी सीखा है, मतलब A to Z reported speech के बारे में पढ़ाते पढ़ाते जो सीखा है, वो सब कुछ आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं और इतनी मज़ेदार तरीके से करने वाले हैं ना कि दिल से पढ़ाऊंगा। और मैं चाहता हूं आप दिल से पढ़ो आज, कुछ मत करो, अगले पचास मिनट चालीस मिनट जितना भी लगे इस टॉपिक को दो, पढ़ो, because this is not the only topic. ये क्या है? ये है चुगली करना। जी हाँ, अगर आप चुगली करने में तेज हो, जो कि हालांकि लड़कियों की आदत होती है, तो आप reported speech कर जाओगे। अब अगर मैं पूछूं कि चुगली करना कैसी आदत है, तुम लोग क्या कहोगे? सर बुरी आदत है, लेकिन ये रास्ता भी है आपको इनडायरेक्ट सिखाने का। जी हाँ, अगर आपको चुगली करना ठीक से आ गया तो आपको इनडायरेक्ट स्पीच में भी बदलना आ जाएगा, जिसको हम reported speech कहते हैं। ठीक है, तो चलो शुरू, शुरू से शुरुआत करते हैं कि रिपोर्टेड का मतलब होता क्या है। मेरी प्रिंसिपल मैम है, जहां पर भी मैं स्कूल में पढ़ाता हूं, ठीक है, तो मैं एक दिन क्लास टेंथ में जा रहा था पढ़ाने। कहाँ जा रहा था? क्लास टेंथ में मैं बच्चों को पढ़ाने जा रहा था। तो मेरी प्रिंसिपल मैम क्या कहती हैं, ऐसे क्लास टेंथ के बच्चे बैठे हुए हैं और मैं यहाँ से पढ़ाता हूँ, ठीक है, तो प्रिंसिपल मैम ने कहा कि प्रेम सर जा रहे हैं क्लास टेंथ में, उनसे कह दीजिएगा कि कल उनका एग्जाम है। ठीक है, मेरे से उन्होंने कहा कि क्लास टेंथ में आप जा रहे हैं, कह दीजिएगा उनसे कल उनका एग्जाम है। मैं क्लास में आता हूं, मेरे पास अब दो रास्ते हैं। क्या रास्ते हैं? एक तो मैं प्रिंसिपल मैम की कही हुई बात डबल इन्वर्टेड कॉमा लगाकर हूबहू कह दूं, और एक रास्ता है कि मैं अपने भाषा में, माई ओन लैंग्वेज में प्रिंसिपल मैम की बात को कन्वर्ट करके बोलूं। तो जी हाँ, जो पहला जिसमें हम किसी की कही हुई बात को हूबहू लिख देते हैं इन्वर्टेड कॉमा लगाकर, इसको हम डायरेक्ट स्पीच कहते हैं। क्या कहते हैं? डायरेक्ट स्पीच। और किसी की कही हुई बात को अगर उसे हमें अपनी भाषा में कहना हुआ तो हम इसको इनडायरेक्ट स्पीच कहते हैं। ठीक है, तो आज इस पूरे वीडियो में आने वाले जितने स्लाइड्स हैं आप इसमें सीख रहे होंगे English ग्रामर के वो रूल्स जिससे आप एक डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट में और एक इनडायरेक्ट स्पीच को डायरेक्ट में बदल सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले कभी भी मैं ये टॉपिक पढ़ाता हूं तो मैं उन्हें स्टेप्स बताता हूं कि reported speech आप कर कैसे सकते हो। पांच रास्ते बता रहा हूं तुमको, एक, दो, तीन, चार, पांच। जैसे एक सीढ़ी चढ़ चढ़कर आप छत पर पहुंचते हो, ऐसा है नहीं कि दो चार सीढ़ी स्किप कर जाओ, कूद जाओ फिर छत पे पहुंच जाओ, कूदने में दिक्कत होगी, है ना। तो ये पांच रास्ते हैं, ये पांच स्टेप्स हैं जिससे आप किसी भी दुनिया के डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट स्पीच में बदल सकते हो। पहला क्या है? Change reporting verb, change reporting verb. ये पांच स्टेप्स बस देख लो, ठीक है। उसके बाद मैं एक एक स्टेप्स को क्लियर करने वाला हूं। चेंज रिपोर्टिंग वर्ब, ठीक है। दूसरा काम, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को हटाकर हमें दैट लगाना होता है, और इसके अलावा टू भी लगाना होता है, कभी-कभी, कभी-कभी इफ भी लगाना होता है, कभी-कभी वेदर भी लगाना पड़ता है। ये डिपेंड करता है कि किस तरीके का सेंटेंस इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है। अगर असर्टिव सेंटेंस है तो हम दैट लगाएंगे, अगर इंपरेटिव है तो हम टू लगाएंगे, अगर क्वेश्चन वाला सेंटेंस है इंट्रोगेटिव तो इफ लगाएंगे, अगर इंट्रोगेटिव क्वेश्चन में हमसे चॉइस पूछ रहा है तो हम उसमें वेदर लगाएंगे, जैसे do you like tea और कॉफी। ये तो अभी ट्रेलर है, ये देख रहे हो, बस स्टेप्स देखते जाओ, इसको हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तीसरा काम क्या होता है? Change in person, change in person, ठीक है, पर्सनल प्रोनाउंस आप कह सकते हो, चेंज इन पर्सनल प्रोनाउंस। कैसे बदलोगे, किसमें बदलोगे, ये हम आगे बात करेंगे। इसके बाद चौथा स्टेप आपका होता है चेंज इन टेंस। आपको ये भी आना चाहिए कि अगर आप इन्वर्टेड कॉमा के अंदर कोई टेंस देखते हो, प्रेजेंट इंडेफिनिट का, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का, प्रेजेंट परफेक्ट का टेंस, तो उसको किस टेंस में बदलना होता है। और आखिरी चीज होती है change in adverb, change in adverb, ठीक है। तो सबसे पहले तो इसको नोट डाउन कर लो मेरे भाई, ये पांच स्टेप्स हैं, they are five, five steps to change, to change into reported speech. किसी भी reported speech के सेंटेंस, किसी भी डायरेक्ट स्पीच को एक reported speech में बदलने के लिए ये पांच स्टेप्स हम अपनाते हैं। स्क्रीनशॉट ले लो, आगे बढ़ते हैं। अब हम अगली स्लाइड पर चलते हैं और इस स्लाइड में हम देखेंगे कि एक सेंटेंस, एक डायरेक्ट स्पीच का हम सेंटेंस लेते हैं। जैसे मैंने कहा he said comma inverted comma, उसके बाद मैंने कहा कि I am a social worker, I am a social worker, ठीक है। अब देखो इस पूरे सेंटेंस में ये जो सेड वाला इलाका होता है, ये जो सेड वाला वर्ड है, इसको क्या कहते हो? इसको तुम कहते हो रिपोर्टिंग वर्ब। इसको क्या कहते हो? इसको कहते हो रिपोर्टिंग वर्ब, ठीक है। अच्छा, और ये जो पूरी स्पीच होती है जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर होती है, इसको हम कहते हैं रिपोर्टिंग स्पीच। रिपोर्टिंग स्पीच। अब ये टर्म्स कितने इंपॉर्टेंट हैं ये तो नहीं बताऊंगा क्योंकि आगे आपको खुद ही पता चल जाएगा, लेकिन एक डायरेक्ट स्पीच के सेंटेंस में क्या-क्या होता है ये मैंने आपको बता दिया। reported speech क्या है, अगर इसी सेंटेंस को हमने इनडायरेक्ट में बदल दिया, हमने कह दिया ही सेड का he said ही रहने देते हैं, ठीक है, उसके बाद कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को हटाकर हम दैट लगाएंगे, उसके बाद आई बदल जाएगा ही में। कैसे बदलता है ये at the end of the video तुम्हें सब पता चल जाने वाला है। अभी बस इतना देखो कि reported speech किसे कहते हैं। He said that, he am बदल जाता है वॉज में, ए का ए ही रहता है, सोशल वर्कर सोशल वर्कर ही रहेगा, ठीक है। तो अब आप अपनी स्क्रीन पर एक डायरेक्ट स्पीच का क्वेश्चन और एक इनडायरेक्ट स्पीच का सेंटेंस देख सकते हो। इस डायरेक्ट स्पीच को मैंने इनडायरेक्ट में बदला है। तो ये जो पूरा सेंटेंस है this is called reported speech, और एग्जाम में भी हमें यही करना होता है, reported speech. क्लास टेंथ के एग्जाम की अगर हम बात करें तो आपको चार ऑप्शंस में से एक चूज करना पड़ता है, मतलब आपको ये चेंज नहीं करना, बल्कि ऐसा क्वेश्चन दिया रहेगा, इस क्वेश्चन में से चार ऑप्शंस रहेंगे, चेंज करके दिए रहेंगे, आपको चूज करना है कि इस डायरेक्ट स्पीच का इनडायरेक्ट स्पीच इन चारों में से कौन सा है। तो करना क्या है इस क्वेश्चन में ये मैंने बता दिया, डायरेक्ट स्पीच में कौन-कौन से हिस्से होते हैं ये बता दिया, इनडायरेक्ट स्पीच में कौन-कौन से हिस्से होते हैं ये बता दिया। अब हम चलेंगे अपने स्टेप नंबर वन की तरफ। चलिए अब एक्चुअली बदलना शुरू करते हैं कि कैसे डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बदलोगे। तो सबसे पहला काम क्या होता है, change, change in reporting verb, ठीक है। रिपोर्टिंग वर्ब कौन सा होता है ये पीछे जाकर देख लेना, ये है रिपोर्टिंग वर्ब, ये बदलता है, ये सबसे पहला काम हमारा होना चाहिए। तो देखते हैं, क्योंकि यहां पर तो मैंने सेड का सेड ही लिख दिया है, यहां पर तो मैंने बदला ही नहीं। सर आप बोल रहे हो पहले रिपोर्टिंग वर्ब बदलना है, तो थोड़ा रुको मेरे दोस्त, कौन सा रिपोर्टिंग वर्ब बदलना है ये देखते हैं। चेंज इन रिपोर्टिंग वर्ब, सबसे पहला स्टेप, सबसे पहला काम डायरेक्ट स्पीच के क्वेश्चन को देखते ही क्या करना है, इसका रिपोर्टिंग वर्ब बदल देना है, ठीक है। कैसे, अगर इधर मैं डायरेक्ट स्पीच लिखता हूं डायरेक्ट, और इधर लिखता हूं इनडायरेक्ट, या जिसको तुम रिपोर्टेड भी कहते हो, ठीक है, इनडायरेक्ट। तो डायरेक्ट स्पीच में तुम कौन सा रिपोर्टिंग वर्ब देखो और इनडायरेक्ट में उसे किसमें बदलना है ये देखते हैं। सबसे पहले अगर तुम्हें केवल सेड दिखता है, सेड, तो सेड नहीं बदलता, सेड का सेड ही रहता है, ठीक है। अच्छा, अगर गलती से तुमको सेड टू दिख गया तो ये बदलता है मेरे दोस्त, said to will become told, ठीक है, said to will become told. और, और कौन सा, अगर से आ गया तो से से ही रहता है, ये नहीं बदलता। अगर सेज आ गया तो सेज भी सेज ही रहता है, ये भी नहीं बदलता। अच्छा, अगर से टू आ गया, से टू, तो ये बदल जाएगा, ये बदल जाएगा टेल में। और अगर सेस टू आ गया, सेस टू, तो ये भी बदल जाता है, ये बदलता है टेल्स में। अब मैं एक मिनट देख रहा हूं, इसको रिवाइज कर लो कि कौन सा रिपोर्टिंग वर्ब हम देखेंगे। रिपोर्टिंग वर्ब मतलब ये वाला वर्ब, ठीक है। देखो मैंने सेड का सेड ही रखा था, मैंने बदला नहीं था। क्यों? क्योंकि सेड बदलना नहीं होता। क्या बदलना होता है? एक सेड टू बदलना होता है, दूसरा से टू बदलना होता है, और तीसरा सेस टू बदलना होता है। बाकी कोई भी रिपोर्टिंग वर्ब आती है आप उसको same to same indirect speech में वैसे ही लिख दोगे। तो ये आसान था कि नहीं? चेंज इन रिपोर्टिंग वर्ब आसान था कि नहीं? आसान था। अच्छा, अब मैं आपको एक चीज और यहां पर बता देता हूं मेरे दोस्त कि केवल सेड और सेड टू, यानी अगर पास्ट में है रिपोर्टिंग वर्ब, ठीक है, तब तो चेंज इन टेंस होगा, चेंज इन टेंस होगा। लेकिन अगर प्रेजेंट या फ्यूचर में है रिपोर्टिंग वर्ब, जैसे इसमें आप देख सकते हो ये सारे रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट के हैं, इसलिए प्रेजेंट अगर रिपोर्टिंग वर्ब से देखते हो, सेज देखते हो, से टू देखते हो, सेज टू देखते हो डायरेक्ट स्पीच में, तो no change in tense, inverted comma के अंदर जो भी सेंटेंस दिया है उसका टेंस नहीं बदलेगा। ये बात समझ में आई कि अगर पास्ट टेंस में हमारा रिपोर्टिंग वर्ब रहता है तभी कॉमा इन्वर्टेड, जैसे एक सेंटेंस लेते हैं एग्जाम्पल में, मैंने कह दिया आई से, आई से, मैंने कहा inverted comma I brush my teeth daily, I brush my teeth daily. अब जब तुमने देख लिया कि से है ना, तो अंदर का टेंस, ब्रश का ब्रश्ड मत करना। अगर कोई भी टेंस है तो उसको तुम बदलोगे नहीं, हूबहू लिख दोगे, बस पर्सन चेंज होगा, टेंस चेंज नहीं होगा। किस कंडीशन में? अगर हमारा रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट या फ्यूचर में है। जैसे यहां प्रेजेंट में था, मैंने नहीं बदला, मैंने अंदर की जो टेंस है इसको नहीं बदला है, ठीक है। इसको जब तुम इनडायरेक्ट में बदलोगे तो ये, ये हो जाएगा आई से that I brush my teeth daily, जैसे लिखा है हूबहू एकदम ऐसे ही लिख दोगे। तो इस चीज का भी स्क्रीनशॉट ले लो कि कौन सा रिपोर्टिंग वर्ब किसमें बदल जाता है। तो आई होप आपने ये भी ले लिया होगा। और एक बात ये भी पता चल गई कि पास्ट टेंस में अगर हमारा रिपोर्टिंग वर्ब है तभी अंदर इन्वर्टेड कॉमा के अंदर चीजें बदलेंगी, नहीं तो अगर प्रेजेंट में है तो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर की चीजें नहीं बदलेंगी, उनका टेंस नहीं बदलेगा। क्लियर है, समझ में आया? अच्छा, अब स्टेप वन तो आपने देख लिया। इसके बाद लिखवाने के बाद ये सब जो नोट्स है ना, ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ फॉर्म में डाल दूँगा, तो आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, स्टेप नंबर टू की तरफ आते हैं। स्टेप नंबर टू मैंने क्या बताया था? स्टेप नंबर टू, अब स्टेप नंबर टू मैंने क्या बताया था, ये थोड़ा पीछे जाके देखेंगे हम कि कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटाकर हम दैट लगाते हैं या टू लगाते हैं या इफ लगाते हैं या वेदर लगाते हैं। अब ये कहां कहां लगाते हैं ये देखते हैं। ठीक है, change change comma inverted comma into, अब आपको दूसरा काम करना पड़ेगा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को बदलना पड़ेगा। इनटू किसमें बदलना पड़ेगा? देखो, अगर कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर कोई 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 असर्टिव सेंटेंस है, ठीक है, कोई असर्टिव सेंटेंस है जिसके लास्ट में फुल स्टॉप है, तो आप कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटाकर क्या लगाओगे? दैट लगाओगे। ठीक है, लेकिन अगर वहीं पर कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर कोई क्वेश्चन वाला सेंटेंस है, कैसा सेंटेंस है? क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है, तो जब क्वेश्चन पूछ रहा है तो क्वेश्चन दो तरीके के होते हैं, आपको पता है। एक यस नो टाइप का क्वेश्चन होता है जिसमें हमसे केवल हाँ और नहीं में आंसर मांगा रहता है, और एक डब्ल्यू एस टाइप का क्वेश्चन होता है जिसमें हमसे डिटेल में आंसर माँगता है, राइट। तो अगर कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर ये यस नो वाला क्वेश्चन है तब तो तुम क्या लगाओगे? इफ लगाओगे, इफ लगाओगे या वेदर लगाओगे। ठीक है, यस नो वाला क्वेश्चन है तो कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटा के इफ या वेदर लगाओगे। लेकिन अगर डब्ल्यू एस टाइप वाला क्वेश्चन है तो no conjunction will be added, no conjunction, comma inverted comma को केवल हटा दोगे, कोई भी कंजक्शन वहाँ पर उसकी जगह पर नहीं लगाओगे। तो समझ गए, क्वेश्चन वाला भी समझ गए, असर्टिव सेंटेंस भी समझ गए। अब और देखते हैं कि अगर कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर, यानी जो डायरेक्ट स्पीच का क्वेश्चन है, उसमें तुमको कोई इंपरेटिव सेंटेंस मिलता है। अब अब पहले ये बताओ कि इंपरेटिव सेंटेंसेस क्या होते हैं। भाई इंपरेटिव सेंटेंसेस वो वाक्य होते हैं जिनसे हम किसी को ऑर्डर देते हैं, सजेशन देते हैं या किसी से रिक्वेस्ट करते हैं। ठीक है, तो कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर अगर तुमको कोई इंपरेटिव सेंटेंस मिलता है तो कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटाकर हम लगाते हैं टू। क्या लगाते हैं?
टू याद रहेगा। और एक चीज और पता होना चाहिए कि जो इंपरेटिव सेंटेंस होता है ना, वो हमेशा वर्ब से ही स्टार्ट होता है। जैसे go to hell, open the door, close the door, sit down, stand up, ये वर्ब से ही चालू होता है, है ना। तो टू के बाद हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं इंपरेटिव सेंटेंस में। अभी मैं केवल ये बता रहा हूं कि कॉमा इन्वर्टेड कॉमा जो कि दूसरा स्टेप है हटाना, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटा के तुम क्या लिखोगे? अगर असर्टिव सेंटेंस है तो दैट लिखोगे। क्वेश्चन का सेंटेंस है, क्वेश्चन दो तरीके के होते हैं, यस नो टाइप और डब्ल्यू एस टाइप। अगर यस नो टाइप का क्वेश्चन है तो इफ लगाओगे या वेदर लगाओगे। अगर डब्ल्यू एस टाइप का क्वेश्चन है तो नो कंजक्शन। और अगर इंपरेटिव सेंटेंस है तो लिखोगे टू, और टू के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है। और अगर कहीं गलती से कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर एक्सक्लामेटरी सेंटेंस आ गया, एक्सक्लामेटरी सेंटेंस आ गया। अच्छा, अब एक्सक्लामेटरी सेंटेंस क्या होता है भाई? वही वाक्य जब आप चौंक जाते हो किसी से बोलते टाइम, जैसे बहुत खूबसूरत लड़की देख ली, क्या कहोगे? What a beautiful girl, this is exclamatory sentence. हम कहते हैं ना ouch I hurt my finger, exclamatory sentence. Exclamatory मतलब जो सरप्राइज होकर बोला जाए, ठीक है। और अगर अंदर कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर एक्सक्लामेटरी सेंटेंस है ना, तो ये भी दैट ही लेगा। जी हाँ, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटा के आप क्या लगाओगे? दैट लगाओगे। और अगर, अगर कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर कोई ऑप्टेटिव सेंटेंस है, ऑप्टेटिव सेंटेंस में हम क्या करते हैं, हम किसी को विश करते हैं या किसी को श्राप देते हैं। जैसे तुम भाड़ में जाओ, ये एक श्राप है, ऑप्टेटिव सेंटेंस है, may you go to hell. तो अगर ऑप्टेटिव सेंटेंस आएगा तो कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटाकर हम हूबहू दैट लगाते हैं किसी किसी कंडीशन में, और किसी किसी कंडीशन में कुछ भी नहीं लगाते हैं, ठीक है। ये जब हम ऑप्टेटिव सेंटेंस पढ़ रहे होंगे इसी वीडियो में तब हम आपको बताएंगे। तो दूसरा स्टेप देख लिया, देखो हमने दो स्टेप अब तक पूरा कर लिया कि रिपोर्टिंग वर्ब किसमें बदलती है, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा कैसे बदलता है। अब तीसरी चीज पर आते हैं, चेंज इन पर्सनल प्रोनाउंस। ये पांचों स्टेप एक एक करके बताने के बाद मैं बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने वाला हूं, जो तुम सच में अगर इन पांचों स्टेप्स को पढ़ा इस वीडियो में जो मैं पढ़ा रहा हूं, तो दुनिया का कोई भी डायरेक्ट स्पीच आ जाए कर ले जाओगे चुटकियों में, ये प्रॉमिस है, ठीक है। तो तीसरे स्टेप पर चलें, क्या सीखना है अब हमें? चेंज इन पर्सनल प्रोनाउंस। अगर हमें कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर पर्सनल प्रोनाउन मिलता है तो ये किस में बदलेगा? जैसे आ, ये तीसरा स्टेप समझाने से पहले आपको मैं एक क्वेश्चन देना चाहता हूं। जैसे आ, मैंने कह दिया राम, ठीक है, मैंने कहा Ram said comma inverted comma I I was not your friend, I was not your friend, ठीक है, I was not your friend. अब देखो इस सेंटेंस को अगर हम इनडायरेक्ट में बदले ना तो कैसे बदलोगे पता है? राम सेड, क्योंकि सेड का सेड ही रहता है, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटाकर हम दैट लगाएँगे क्योंकि ये एक असर्टिव सेंटेंस है, तो राम सेड दैट। और एक चीज ध्यान देने लायक है कि आई और योर ये दोनों पर्सनल प्रोनाउन है, ये बदलेंगे। कैसे बदलेंगे? Ram said that I will become he. अब तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा ना आई का ही कैसे हुआ, और अगर यहाँ पर कुछ और होता तो वो किसमें बदलता। यही हम इस स्टेप में सीख रहे होंगे कि आई का ही कैसे हुआ, और अगर इसको और आगे हम चेंज करते जाएँ तो had been not your friend, यहां पर योर तो नहीं बदला, यहां पर योर तो ऐसे का ऐसा ही रहा। तो यही मिस्ट्री सॉल्व करते हैं हम स्टेप नंबर थ्री में, ठीक है। स्टेप नंबर थ्री में हम चेंज करना सीखेंगे पर्सनल प्रोनाउंस को। चेंज, वेट अ मिनट, इसको फिर से इरेज करते हैं हम, ठीक है। Change in personal pronouns, that is step number three. Step three, change in personal pronouns. अब कईयों महानुभावों को तो ये भी नहीं पता होगा कि पर्सनल प्रोनाउंस होता क्या है, कहते किसको हैं। देखो प्रोनाउंस टोटल दस तरीके के हैं, ठीक है। अब कौन-कौन से हैं ये थोड़ा पीछे क्लास एट्थ की बुक में जाके देखोगे तो मिल जाएगा तुमको। class 9th एंड टेंथ में प्रोनाउंस नहीं पढ़ाया जाता, यूज पढ़ाया जाता है। जैसे अभी मैं तुमको पर्सनल प्रोनाउन का यूज बताऊंगा, तो पर्सनल प्रोनाउन फिर भी मैं आपको हिंट दे देता हूं। एक डंडा ले लो, एक बड़ा सा डंडा ऐसे खींचो, चलो इसको दूसरे कलर से खींचते हैं, चलो खींच देते हैं व्हाइट से ही, ठीक है, थोड़ा अच्छा लगेगा, है ना, क्योंकि आजकल यूट्यूब पे जो दिखता है वही बिकता है। हम जैसे कितना भी डीप नॉलेज दे दें कोई फर्क नहीं पड़ता, एक स्मार्ट बोर्ड लगाकर अगर ये दें तो फर्क पड़ेगा, ठीक है। तो ये एक बॉक्स मैंने आपके लिए बना लिया और कलर चेंज कर देता हूं इसका, ठीक है। मैं ऊपर लिख देता हूं सबसे पहले सब्जेक्टिव केस, क्या लिखता हूं, सब्जेक्टिव केस। अच्छा, इसके बाद एक लाइन खींचता हूं ऐसे, मैं लिखता हूं अगला ऑब्जेक्टिव केस। ऐसे बनाना है आपको, जो भी मैं करता जा रहा हूं या तो स्क्रीनशॉट लेते जाओ या तो बनाते जाओ, क्योंकि डिटेल में पढ़ा रहा हूं। ये स्टेप बाय स्टेप आपको कोई नहीं सिखाएगा कि कैसे reported speech के क्वेश्चंस को करते हैं। सब्जेक्टिव केस, दूसरा बना लो ऑब्जेक्टिव केस, ठीक है, एक डंडा फिर खींच दो ऐसे, और तीसरा हो जाएगा हमारा पॉजेसिव प्रोनाउन, पॉजेसिव प्रोनाउन।
और एक और डंडे खींचो और इसमें लिखो पॉजेसिव एडजेक्टिव, ठीक है। इसका क्या यूज है इस टेबल का, अब ये सुन लो पहले, उसके बाद, ठीक है, उसके बाद लिख लेना। ये, ये जो टेबल तुम अपने सामने देख रहे हो ना, ये केवल डायरेक्ट इनडायरेक्ट में ही नहीं बल्कि प्रोनाउंस पढ़ने में, समझने में आपको बहुत हेल्प करता है। अगर आपने केवल ये टेबल समझ लिया, 40% काम डायरेक्ट टू इनडायरेक्ट में बदलने का आप ऐसे ही कर लेते हो, ठीक है। तो आगे हम पढ़ते चलेंगे। अ, यहां पर बगल में हम लिखेंगे, ये है फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन, यहां पर हम लिखेंगे फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन, ठीक है। यहां पर हम लिखेंगे सेकंड पर्सन का प्रोनाउन, सेकंड पर्सन प्रोनाउन। आप समझ लेना, जगह थोड़ा कम है तो शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूं, थर्ड पर्सन प्रोनाउन, ठीक है, थर्ड पर्सन प्रोनाउन। अब यहां पर आपकी जरूरत है, ये मैंने ऐसे बॉक्सेस बना दिए, ठीक है। अब यहां पर आपकी जरूरत है, कैसे जरूरत है, एक बात बताओ, फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन कौन-कौन से होते हैं? दो, एक होता है आई और दूसरा होता है वी। सेकंड पर्सन प्रोनाउन कौन-कौन से हैं? एक है यू और इकलौता यू ही एक ऐसा प्रोनाउन है जो कि सेकंड पर्सन प्रोनाउन में आता है, ठीक है। ये टेबल क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि reported speech में एक फॉर्मूला है, सन अपॉन 1 2 3। अगर इस फॉर्मूले को समझ गए तो reported speech में पर्सन बदलने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इस फॉर्मूले को समझने के लिए ये टेबल समझना जरूरी है। तो अभी फिलहाल मैंने क्या लिखा, मैंने लिखा कि फर्स्ट पर्सन के दो प्रोनाउन होते हैं आई और वी, सेकंड पर्सन का एक प्रोनाउन होता है यू, और थर्ड पर्सन का चार प्रोनाउन होता है, that is he, she, it और एक और होता है दैट इज दे, ठीक है। अच्छा, अब अगर आई का ऑब्जेक्टिव केस लें तो ये हो जाता है मी, वी का ऑब्जेक्टिव केस लें तो ये हो जाता है अस, यू का ऑब्जेक्टिव केस यू ही रहता है, he becomes him, she become her, it will become it, it नहीं बदलता, और दे बिकम्स देम, ठीक है। तो अब सब्जेक्टिव केस और इन सब्जेक्टिव केस के प्रोनाउंस का ऑब्जेक्टिव केस एक बार देख लो, क्योंकि ये याद करने की चीज है। आई का ऑब्जेक्टिव केस मी, वी का ऑब्जेक्टिव केस अस, यू का ऑब्जेक्टिव केस यू, ही का ऑब्जेक्टिव केस हिम, शी का हर, इट का इट ही रहता है, दे का देम। अब आते हैं पॉजेसिव प्रोनाउन में। आई का पॉजेसिव प्रोनाउन होता है माइन, ठीक है, माइन, और वी का पॉजेसिव प्रोनाउन होता है आवर, आवर्स, ठीक है। यू का होता है योर्स, हिम का होता है हिश, ठीक है, और शी का होता है हर्स, इट का होता है इट्स, दे का पॉजेसिव प्रोनाउन होता है देयर्स, और एक होता है, अच्छा ये एडजेक्टिव लिखना था मुझे यहाँ पर, wait a minute, wait a minute, ये है एडजेक्टिव, ये है एडजेक्टिव, पॉजेसिव एडजेक्टिव। आई का जो पॉजेसिव एडजेक्टिव होता है वो होता है माई, वी का आवर होता है, यू का योर होता है, ही का हिज ही रहता है, ठीक है, शी का हर हो जाता है, it will become no change and they will become their, their, ठीक है। इतना समझ गए, इतना समझ गए कि नहीं? ये जितने भी यहाँ पर मैंने तीन तरीके के प्रोनाउंस यूज किए, first person pronoun, second person pronoun, third person pronoun. अब ये first person, second person, third person क्या है? ये सब पर्सनल प्रोनाउंस हैं, ठीक है। अगर हम इन प्रोनाउंस को डायरेक्ट स्पीच में देखते हैं तो उनको हमें चेंज करना पड़ता है। अब इस फॉर्मूले की तरफ आते हैं। अगर तुम फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन देखते हो तो वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होता है, यानी उस सेंटेंस को बोल कौन रहा है उसके अकॉर्डिंग। जब हम चेंज करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। लेकिन इस फॉर्मूले को याद रखना कि अगर अंदर कॉमा और इन्वर्टेड कॉमा के अंदर अगर हमें आई मिलता है या वी मिलता है तो वो बोलने वाले के अकॉर्डिंग चेंज होता है, ठीक है। अगर हमें सेकेंड पर्सन प्रोनाउन यानी यू मिलता है तो वो ऑब्जेक्ट यानी सुनने वाले के अकॉर्डिंग चेंज होता है। और अगर थर्ड पर्सन प्रोनाउन मिलता है कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर तो तुम उसे चेंज नहीं करोगे, no change. He, she, it और दे, ये अगर तुमको थर्ड पर्सन में मिल जाते हैं, थर्ड पर्सन प्रोनाउन है ना ये सब, देखो थर्ड पर्सन प्रोनाउन, ये कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर अगर मिलता है आपको तो इसको तुम नहीं बदलोगे, ये जिस रूप में है उसको उसी रूप में रहने देना। तो take the screenshot of this change in personal pronouns table so that we can move forward. ये टेबल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मैं तो कहूँगा जितनी भी डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बदलने के लिए आप क्वेश्चंस करो, इस टेबल को अपने सामने रखो, ठीक है। ये टेबल आपको बहुत मदद करेगी। तो इसको बिना इरेज करते हुए हम अगले स्लाइड पर चलते हैं। हमने चेंज इन पर्सन सीख लिया, हमने तीन स्टेप सीखे, change in person. Change in person का फॉर्मूला ये है, ऊपर आप देख रहे हो पर्सन चेंज करने का फॉर्मूला ये ऊपर दिया है, ठीक है। अच्छा, तो हमने अभी तक तीन स्टेप सीख लिए, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को चेंज करना, रिपोर्टिंग वर्ब को चेंज करना और तीसरा पर्सनल प्रोनाउंस को चेंज करना। अभी दो और बाकी हैं, change in tense and change in adverb. तो अगले स्लाइड पर चलते हैं। देखो, जब तक पाँचों स्टेप्स मैं पूरा आपको डिटेल में नहीं पढ़ा लेता तब तक एक भी क्वेश्चन नहीं करने दूँगा, क्योंकि कोई अधूरा नॉलेज देकर अगर आपसे क्वेश्चन करवाऊं ना, वो बहकाना हुआ, और बहकाने का काम Educational Hix का नहीं है। तो चलते हैं अपने चौथे स्टेप पर, चेंज इन टेंस की तरफ, ठीक है। तो हमारा चौथा स्टेप हम लिखते हैं स्टेप Number four, that is change in change in tense. ठीक है। अच्छा, अब टेंस बदलने से पहले आपको मैं ना क्या करवा देता हूं, दो बातें बता देता हूं। सबसे पहले मैंने बताया था कि अगर जो रिपोर्टिंग वर्ब है, रिपोर्टिंग वर्ब कौन सा है ये पीछे स्लाइड में जाकर देख लेना। रिपोर्टिंग वर्ब अगर प्रेजेंट में है, किसमें है, प्रेजेंट में है या फ्यूचर में है, प्रेजेंट या फ्यूचर, तो जो टेंस होगा हमारा सेंटेंस का नो चेंज, वो नहीं बदलेगा। ठीक है, एक तो ये कंडीशन हो गई। और दूसरी कंडीशन है कि अगर कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर आपको कोई यूनिवर्सल ट्रुथ मिलता है, कोई ऐसी सच्चाई जिसको झुठलाया नहीं जा सकता, जैसे धरती गोल है, ये एक ऐसी सच्चाई है जिसको कोई कितना भी झूठ बोल ले वो रेक्टेंगल शेप में धरती को नहीं कर सकता। तो अगर कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर अर्थ इज राउंड दिया है तो वो अर्थ इज राउंड ही रहेगा, अर्थ वॉज राउंड नहीं होगा। यानी यूनिवर्सल ट्रूथ और कोई हैबिट अगर हम कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिख रहे हैं तो उसमें भी हमारा टेंस नहीं बदलता है। ठीक है, तो ये जो ऊपर मैंने नोट दिया है ये इंपॉर्टेंट है, इसको नोट डाउन कर लेना कि कब टेंस बदलते हैं और कब टेंस नहीं बदलते, ये आपको पता हो जाना चाहिए। ठीक है, अब इतना पता कर लिया, अब चलते हैं एक्चुअली कि कौन सा टेंस देखो और इनडायरेक्ट में उसको किसमें बदलो। ये नहीं बदलते हैं। रिपोर्टिंग वर्ब अगर प्रेजेंट और फ्यूचर में है तो टेंस नहीं बदलेगा। अगर रिपोर्टिंग वर्ब यानी reported speech जो है, जो कॉमा और इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है, अगर उसके अंदर कोई यूनिवर्सल ट्रूथ है या हैबिट है तो वो नहीं बदलेगा। ठीक है, इस इन दोनों का एग्जाम्पल लेके भी मैं आगे समझाऊँगा। ठीक है, लेकिन पहले हम सीखते हैं चेंज इन टेंस। ठीक है, इसको इरेज करना बहुत बड़ी बात होती है यार, क्या ही किया जाए। Okay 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 man, let's move and let's go. Change in tense देखना है हमें, और बहुत ही सिंपल और साधारण भाषा में बताऊँगा कि डायरेक्ट स्पीच में तुम्हें कौन सा वर्ड देखो और इनडायरेक्ट में बदलते टाइम उस वर्ड को किसमें बदल देना है जिससे तुम्हारा टेंस बदल जाए। देखो, सबसे पहले हम डायरेक्ट स्पीच में अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म देखते हैं, ठीक है, या अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस और ईएस लगा हो, जैसे प्लेस, गोज, जंप्स, या अगर आप डू देखते हो या डज देखते हो, ये चारों याद कर लो। वो आपकी फर्स्ट फॉर्म देखो या वो आपकी फर्स्ट फॉर्म के साथ एस और ई एस देखो, डू देखो या डज देखो, ये चारों आपको पता है प्रेजेंट इंडेफिनिट में यूज होते हैं। तो जब भी इनको आप डायरेक्ट स्पीच में देखो तो इनडायरेक्ट में इनकी जगह पर क्या हो जाएगा, अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तो वो वर्ब की सेकंड फॉर्म में बदल जाएगी, और अगर डू और डज है तो वो डिड में बदल जाएगा। ठीक है, याद रहेगा। तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म डू डज देखो तो उसको डिड में बदलो, अच्छा याद रहेगा। दूसरी चीज, अगर हमें डायरेक्ट स्पीच के अंदर इज, एम और आर दिख गया, ठीक है, तो उसको इनडायरेक्ट में बदलते टाइम इज, एम, आर की जगह वॉज और वर हो जाता है। ठीक है, अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वॉज, सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर। ठीक है, बस देखते जाओ कि डायरेक्ट स्पीच के क्वेश्चन में तुम्हें ये सब वर्ब्स दिखें तो इन वर्ब्स को चेंज करना होता है। किसमें चेंज करना होता है ये मैं बता रहा हूं आगे। ठीक है, अच्छा तीसरा, अगर तुम्हें हैज दिख जाए या हैव दिख जाए तो इसको इनडायरेक्ट में जब बदलोगे तो हैज और हैव की जगह हटाकर हैड लगाना है आपको। ठीक है, अच्छा इसके बाद अगर आपको हैज और हैव और इनके साथ आपको बीन लगा हुआ दिख जाए, बीन, ठीक है, तो घबराना नहीं है, हैज को और हैव को बदल देना है हैड में, और बीन जैसा है ना उसको वैसे ही रहने देना है, उसको नहीं बदलना है मेरे दोस्त। ठीक है, अच्छा अब आगे चलते हैं। मान लो तुम्हें डायरेक्ट स्पीच के क्वेश्चन में वर्ब की सेकंड फॉर्म मिल जाए, देखो यार कुछ गिनी चुनी चीजें हैं, अगर आपको ये गिनी चुनी चीजें याद हैं कि अगर इनको हम डायरेक्ट स्पीच में देखेंगे इनडायरेक्ट में बदलना है तो 40% काम यहां भी आपका हो जाता है। भाई 40% reported speech बदलने के लिए ये टॉपिक जरूरी है और 40% ये टॉपिक भी जरूरी है। अगर आपको ये दोनों topics change in personal pronouns और चेंज इन टेंस आ गया तो 40 प्लस 40 80% इनडायरेक्ट स्पीच में तुम बदल लोगे। ठीक है, 20% के लिए बाकी तीन स्टेप्स भी तो चाहिए, पांच स्टेप्स बताए हैं मैंने आपको। अच्छा, वो आपकी सेकेंड फॉर्म या डिड अगर दिखती है कहां पर, डायरेक्ट स्पीच में, तो इसको इनडायरेक्ट में बदलते टाइम हो जाता है हैड। ठीक है, जी हाँ, हैड हैज हैव को भी देखकर हैड में बदलना होता है और वो आपकी सेकेंड फॉर्म और डिड को भी देख के हैड में बदलना होता है, कोई सरप्राइज मत हो। अच्छा, अब इसके अलावा अगर आपको हैड दिख जाता है, सॉरी वॉज और वर दिखता है, वॉज और वर, अगर हैड दिखता है तो हैड चेंज नहीं होता, हैड का हैड ही रहता है, ठीक है। मैं बस जितने वर्ब्स बता रहा हूं यहां पर केवल यही बदलते हैं, इनके अलावा कोई भी और वर्ब देखो सेम टू सेम इनडायरेक्ट में उसको वैसे ही लिख देना, ठीक है। तो अगर वॉज और वर दिख गया तुमको डायरेक्ट स्पीच के क्वेश्चन में, तो reported speech में आपको वॉज और वर के जगह हैड बीन लगाना होता है। क्या लगाना होता है? हैड बीन, ठीक है। अच्छा, अब आगे चलते हैं। अगर आपको विल दिखे या शैल दिखे, ठीक है, तो ये बदल जाते हैं वुड और शुड में, ठीक है। और मान लो अगर वुड और शुड दिख गए तो इसको किसमें बदलोगे? इनको बदल देना मस्ट में, ठीक है। और अगर मस्ट दिख गया तो इसको किसमें बदलोगे? इसको बदल देना हैड टू में, ठीक है। और अगर इसके अंदर कुछ मॉडल ऑक्सिलरीज जैसे कैन दिख गया, मे दिख गया, ठीक है, इनको कैसे बदलोगे? कैन का हो जाता है कुड और मे का हो जाता है माइट। तो ये जितने भी डायरेक्ट स्पीच के वर्ड्स मैंने यहां पर दिए हैं, इनको रट लो, याद कर लो। मैं तो कहता हूं प्रिंट आउट निकलवा के अपने सामने चिपका लो। अगर डायरेक्ट स्पीच में, एग्जाम में, टेंथ क्लास के एग्जाम में अगर डायरेक्ट स्पीच में इन सभी वर्ब्स को देखो तो इनको इसमें बदलना होता है, ये हमेशा याद रहे। वही ऑप्शन चूज करना। मान लो अगर किसी क्वेश्चन में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म दिया है और आपके सामने चार ऑप्शन दिए हैं, तो उसी ऑप्शन को चूज करना जिसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म है, क्योंकि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म बदलती है वर्ब की सेकंड फॉर्म में। तो इसको देख लेना, इज एम आर किसमें बदलता है, हैज हैव किसमें बदलता है, हैज हैव प्लस बीन किसमें, वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस डिड किसमें, वॉज वर किसमें, ये देख लेना, ठीक है। अब चलते हैं अपने आखिरी स्टेप की तरफ, जिस स्टेप में हम सीखेंगे, ये आखिरी स्टेप है reported speech का। इसके बाद रूल्स खत्म हो गए, इसके बाद अब केवल प्रैक्टिस ही करना बाकी है, ठीक है। स्टेप नंबर फाइव, इस स्टेप में हम एडवर्ब चेंज करेंगे। Change in adverb, change in adverb. अब एडवर्ब कैसे चेंज होता है? देखो भाई साहब, अगर तुम्हें डायरेक्ट स्पीच के क्वेश्चन में, डायरेक्ट स्पीच के क्वेश्चन में, किसमें? डायरेक्ट स्पीच के, डायरेक्ट स्पीच के क्वेश्चन में अगर आपको नीचे दिए गए वर्ड्स दिखते हैं तो वो इनडायरेक्ट स्पीच में किसमें बदल जाते हैं, अब ये देखते हैं, ठीक है। ये सारे वर्ड्स एडवर्ब हैं। मान लो अगर आपको सिंस दिख जाता है, सिंस, ठीक है, तो ये बदल जाता है देन में, ठीक है। अब अगर आपको अगो दिखता है, अगो बदल जाता है बिफोर में, ठीक है। अच्छा, अगर आपको दस दिखता है, दस, ये भी एक एडवर्ब है, तो ये बदल जाता है सो में, ठीक है। ये देखते जाओ, सिंस किसमें बदलता है, अगो किसमें बदलता है, दस किसमें बदलता है। टुडे हो जाता है दैट डे, ठीक है, it will become that day. Tomorrow, tomorrow अगर दिखता है तो, अगर टुमारो तुमको डायरेक्ट स्पीच के क्वेश्चन में दिखता है तो tomorrow will become the next day. ये क्या हो जाता है, ये बदलकर हो जाता है द नेक्स्ट डे। और अगर तुमको यहां पर यस्टरडे दिख गया तो yesterday will become the previous day, the previous day, ठीक है। तो ये कुछ एडवर्ब्स हैं जिनको अगर आप डायरेक्ट स्पीच में देखते हो, और भी बहुत सारे एडवर्ब हैं, ठीक है, और भी बहुत सारे एडवर्ब हैं, लेकिन ये मोस्ट कॉमन है जो कि बोर्ड एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस 90% है। यही, यही एडवर्ब्स पूछे जाएंगे और इन एडवर्ब्स को किसमें बदलोगे ये भी मैंने आपको बता दिया। तो ये एक एक करके पांच स्टेप्स, पांचवा, चौथा, तीसरा, दूसरा और पहला, अगर इन पांच स्टेप्स को आपने कर लिया तो एज I said, अगर आपको डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बदलना है तो ये पांच स्टेप्स आपके लिए काफी है, ठीक है। अगर आपने इन पांच स्टेप्स को अच्छे से पढ़ लिया है तो चलिए एक्चुअली प्रैक्टिस करते हैं reported speech के questions from previous year board questions. तो चलिए शुरू करते हैं। तो अब हम आते हैं एक बोर्ड क्वेश्चन की तरफ। ये CBSE बोर्ड का लेटेस्ट पैटर्न का क्वेश्चन है, यानी 2023 और 24 के जो सैंपल पेपर सीबीएसई ने अपलोड किया है English लैंग्वेज एंड लिटरेचर का, उसमें से मैंने उठाया है। उसमें दो क्वेश्चन है। एक तो reported speech का क्वेश्चन है जिसमें एक क्वेश्चन को reported speech में बदलना है, जो अभी तक मैंने नहीं सिखाया। लेकिन एक क्वेश्चन था जो असर्टिव सेंटेंस, जो अभी तक मैंने पांच स्टेप्स बताए ना, इन पांच स्टेप्स से तुम असर्टिव सेंटेंस को बदल सकते हो और असर्टिव सेंटेंस के साथ बाकी टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस को भी सेम पांच स्टेप से बदल सकते हो, लेकिन बस फॉर्मेट अलग है। मैं आपको वो फॉर्मेट बताऊंगा। फिलहाल ये क्वेश्चन है एक असर्टिव सेंटेंस को बदलने का। क्वेश्चन है कि report the dialogue between a vendor and his customer by completing the sentence. एक वेंडर है और इसका कस्टमर है, इन दोनों के बीच में कुछ बातचीत हुई है जो यहां पर खत्म हो गई है। अब यहां से इसने नैरेट करना चालू किया है, इनडायरेक्ट में बदलना चालू किया है और हमारे लिए कुछ छोड़ा है, वही हमें पूरा करना है, जिससे आपको ये एक नंबर बोर्ड में मिल जाएगा। ठीक है, क्या देखो पढ़ते हैं कि it is a nice to see you sir. जो वेंडर है यानी जो बेचने वाला है वो कहता है कि सर आपको देख के बहुत अच्छा लगा। ठीक है, कस्टमर कहता है yes indeed, unlike last month I have been far away for quite some time this month. और हमारे लिए नैरेट करके दे दिया है, कहाँ तक पता है, अफर्मेटिव एंड एक्सप्लेन्ड दैट, हमें यहाँ तक दे दिया है। अब आगे की चीजें आपको इनडायरेक्ट स्पीच में बदलनी है, ठीक है। तो चलिए दैट के बाद बदलना चालू करते हैं। अगर आपको मैंने कहा था कि कहीं एडवर्ब मिल जाए तो एडवर्ब बदल जाता है, लास्ट बदल जाता है प्रीवियस में। ये मैंने अभी पीछे वाले टेबल में नहीं करवाया, ठीक है। अभी जो मैंने आपको टेबल बताया था जिसमें मैंने एडवर्ब चेंज करना बताया था, उसमें लास्ट को प्रीवियस कर देना ये नहीं बताया। तो ये अभी सीख लो कि अगर कोई एडवर्ब जो लास्ट करके दिखता है वो प्रीवियस हो जाता है। तो दैट, दैट के बाद unlike, unlike previous month, unlike previous month, month, comma है, कॉमा लगाओ। अच्छा, अब ये जो प्रोनाउन आया है पर्सनल प्रोनाउन है, और ये कौन सा पर्सन है, आई फर्स्ट पर्सन है। कौन सा पर्सन, फर्स्ट पर्सन। अब आती है इस फॉर्मूले की जरूरत, सन अपॉन वन टू थ्री। यानी अगर फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन देख रहे हो तो वो बोलने वाले के अकॉर्डिंग चेंज हो जाता है। यहाँ पर हमने फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन देखा, बोलने वाला कौन है, कस्टमर। कस्टमर एक थर्ड पर्सन आदमी होता है, थर्ड पर्सन। थर्ड पर्सन के लिए हम ही लगा सकते हैं या शी लगा सकते हैं क्योंकि ये अकेला है। तो unlike previous month he have, मैंने बोला था हैड में बदल देना, ही हैड बीन का बीन ही रहेगा, अवे अवे ही रहेगा, फॉर क्वाइट सम टाइम। अब दिस हो जाता है दैट मंथ, ठीक है। तो बाकी सारी चीजें देख रहे हो, ये जो पाँच स्टेप्स मैंने बताए, इन्हीं पाँच स्टेप्स से मैंने बाकी सारी चीजें चेंज की है। देखो जो चेंज इन एडवर्ब बताया, यहाँ पर हमारे पास दो नए एडवर्ब मिले, एक है लास्ट और एक है दिस। तो मैं आपको बता दूँ इससे ज्यादा और कोई एडवर्ब आपको मिलेगा नहीं, ठीक है। जितना मैंने आपको करवाया वीडियो में पीछे जाकर देख सकते हो, मैंने लास्ट का प्रीवियस नहीं करवाया था और दिस का दैट नहीं करवाया था। तो ये सीख लो कि अगर इनडायरेक्ट में तुम लास्ट देखो तो वो प्रीवियस हो जाता है, और अगर दिस देखो तो वो दैट हो जाता है, दैट तो दैट रहता ही है। और अगर दीज देखो तो दीज विल बिकम दोज, ठीक है। तो ये याद रखना। तो ये एक बोर्ड का क्वेश्चन था जो हमने, जो अगर आपने पाँचों स्टेप्स पढ़े होंगे ना तो आप कर ले जाओगे। अब इसके बाद एक अगले टॉपिक पर चलते हैं जहाँ पर हम सीखेंगे changing, changing questions, changing questions into indirect speech. ठीक है, जो भी पाँच स्टेप में मैंने जितने भी रूल बताए वो सभी रूल्स इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए, लेकिन क्वेश्चंस को बदलने का इनडायरेक्ट स्पीच में जो फॉर्मेट है वो दूसरा है। क्या है फॉर्मेट? अब मैं आपको एक फॉर्मूला बताता हूं। देखो, दो तरीके के क्वेश्चन होते हैं। एक होता है yes no type question, yes no type, ठीक है, इसको कैसे इनडायरेक्ट में बदलोगे, और एक होता है डब्ल्यू एस टाइप, इसको कैसे इनडायरेक्ट में बदलोगे। ये दोनों मैं ना एक एक एग्जाम्पल देके बताता हूं। जैसे यस नो टाइप में मैंने के, मैंने एक एग्जाम्पल ले लिया, मैंने कहा I said to रमन, मैंने रमन से कहा, comma inverted comma why, sorry ये W S type yes no type question है ना, तो ये वाई से नहीं बल्कि डू से या डिड से ऐसे चालू होगा, ठीक है। तो ऐसे स्टार्ट करते हैं, पेन सेलेक्ट हो जा भाई। मान लो हैव आ गया, ठीक है, have you done your H W. अब ये एक क्वेश्चन है, ठीक है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस है और यस नो टाइप का इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। इसको बदलना सीखेंगे और एक डब्ल्यू एस टाइप का क्वेश्चन लेते हैं। मैंने कह दिया Rajesh, Rajesh said to me, comma inverted comma, why was you late, ठीक है। अब बहुत ध्यान से देखना, ये दो क्वेश्चन सभी तरीके के क्वेश्चन सेंटेंस को आपको इनडायरेक्ट में बदलना सिखा देंगे। देखो, जो भी क्वेश्चन का सेंटेंस इनडायरेक्ट में बदलने के लिए आएगा, रिपोर्टेड में बदलने के लिए आएगा, वो दो फॉर्मेट में हो सकता है। पहला जो हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट होता है और दूसरा जो डब्ल्यू एस टाइप से स्टार्ट होता है। तो इसको कैसे बदलोगे और इसको कैसे बदलोगे ये देखते हैं। देखो, आई जो रहता है वो आई का आई ही रहता है, और सेड टू, सेड टू हर क्वेश्चन वाले सेंटेंस में बदल जाता है आस्क्ड में। तो आई आस्क्ड रमन, टू मत लिखना, आई आस्क्ड टू रमन मत लिखना, टू मत लिखना, क्योंकि ये सेड टू की जगह पर ही हम आस्क्ड लिखते हैं, ठीक है। सेड टू की जगह पर ही हम क्या लिखते हैं, आस्क्ड लिखते हैं। तो आई आस्क्ड रमन, अब हम कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटाएँगे, क्या लगाकर हटा के क्या करेंगे, मैंने बताया था अगर यस नो टाइप क्वेश्चन हो तो उसमें हम लगाते हैं इफ, ठीक है। तो आई आस्क्ड रमन इफ, अब इफ़ के बाद एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि जितने भी क्वेश्चन वाले सेंटेंस होंगे उसमें पहले तुम सब्जेक्ट को बदलोगे, बाद में वर्ब को बदलोगे। ये ट्रिक है, ये याद रखना। I asked Raman if you, पहले तो हमें यू को बदलना है, तो सेम फॉर्मूला लगेगा यू को बदलने का, son upon one two three. You एक सेकेंड पर्सन है जो कि ऑब्जेक्ट यानी सुनने वाले के अकॉर्डिंग बदलता है। सुनने वाला यहाँ पर थर्ड पर्सन है जिसकी जगह पर हम ही लगाते हैं। तो I asked Raman if he have बदल जाएगा हैड में, डन। फिर हमें एक प्रोनाउन मिलता है योर, जो कि अगेन सेकेंड पर्सन प्रोनाउन है, लेकिन योर जो है वो है पॉजेसिव एडजेक्टिव। देखो सेकेंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होता है, रमन के अकॉर्डिंग चेंज होता है। रमन के लिए हम लगाते हैं ही, और ही का जो पॉजेसिव एडजेक्टिव होता है वो हिस होता है। तो आई आस्क्ड रमन, ये तुम टेबल में जाके देख सकते हो कि योर एक पॉजेसिव एडजेक्टिव, जो मैंने टेबल बनवाया पर्सनल प्रोनाउन का, उसमें जाके देखो कि योर एक पॉजेसिव एडजेक्टिव है, और अगर हमें योर को किसी थर्ड पर्सन के अकॉर्डिंग बदलना है, थर्ड पर्सन अगर लड़का है तो ही लगाएँगे, लड़की है तो शी लगाएँगे, ठीक है। अब जो थर्ड पर्सन के अकॉर्डिंग हमें बदलना है उसका पॉजिटिव एडजेक्टिव क्या होगा, हिस होगा, मैंने लगा दिया। होमवर्क को होमवर्क लिख देना, और अब ये question mark will become full stop. तो ये बहुत जरूरी था कि अगर कोई क्वेश्चन सेंटेंस डायरेक्ट स्पीच में आता है तो जब हम उसको इनडायरेक्ट में बदलते हैं तो वो एक आंसर में कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि क्वेश्चन तभी होता है जब हेल्पिंग वर्ब पहले आगे हो। यहाँ तो हमने हेल्पिंग वर्ब को पीछे कर दिया, तो अब ये एक आंसर बन गया, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर देखते हैं, Rajesh said to me why was you late. तो Rajesh asked me, comma inverted comma हटाकर कुछ नहीं लिखेंगे। मैंने बताया था जब तुम डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चंस को चेंज कर रहे हो तो कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटाकर कुछ नहीं लिखोगे, डायरेक्ट वाई का वाई ही लिख दोगे, ठीक है। और अब ये है हेल्पिंग वर्ब, पहले हमें हेल्पिंग वर्ब को बदलना नहीं होता, पहले हमें इस सब्जेक्ट को बदलना है जो कि है यू, और यू सेकेंड पर्सन है, सुनने वाले के अकॉर्डिंग चेंज होगा। सुनने वाला कौन हूँ, मैं, और मैं का यानी मी, मी का सब्जेक्टिव केस होता है आई, यहाँ पर यू सब्जेक्टिव केस के तरीके से यूज हुआ है तो यहाँ पर हो जाएगा आई। तो Rajesh asked me why I was, मैंने बताया था चेंज कर देना हैड बीन में, why I had been late, हो गया फुल स्टॉप। देखा कितना आसान था। तो ये रहा क्वेश्चन सेंटेंसेस को बदलने का तरीका, ठीक है। जो पाँच स्टेप्स मैंने बताए वो सेम के सेम रहेंगे, बस ये तरीका, ये फॉर्मेट बदल जाता है। क्या तुम और भी क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना चाहते हो क्वेश्चंस पे? तो चलो लेट्स स्टार्ट। एक और दो, एक दो क्वेश्चंस और प्रैक्टिस करते हैं, फिर इंपरेटिव और एक्सक्लेमेटरी को भी बदलना सिखाता हूं। जैसे मैंने कहा, मैंने कहा हिमेश, हिमेश सेड, तो Himesh said comma inverted comma why why you why कुछ और लिखते हैं इस बार, हमने लिखा why have you not done your homework ठीक है, ये एक क्वेश्चन है, इसको बदल के दिखाओ कैसे बदलोगे। हिमेश हिमेश ही रहेगा, सेड हो जाता है आस्क्ड, ठीक है। देखो यार, सेड हो, सेड टू हो, सेस टू हो, से हो, कुछ भी हो, अगर वो क्वेश्चन का सेंटेंस है तो वो आस्क्ड में बदल ही जाना है, ठीक है। तो हिमेश आस्क्ड, चूंकि वाई लगा है तो डायरेक्ट लिखेंगे वाई। अब यू को पहले चेंज करेंगे और यू है सेकंड पर्सन जो कि ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यानी सुनने वाले के अकॉर्डिंग चेंज होता है। यहां पर सुनने वाला दिया नहीं है तो जो भी है उसको सेम टू सेम लिख देंगे। Asked why you have will become had, why you had, आगे है not done, your second person है, सेकंड पर्सन ही रहने दो क्योंकि सुनने वाला यहां पर दिया नहीं है, नॉट डन योर होमवर्क, ठीक है। तो ये तरीका था Himesh asked why you had not done your homework. तो बहुत आसान है क्वेश्चन सेंटेंसेस को भी इंपरेटिव में चेंज करना। अब ज्यादा समय ना बर्बाद करते हुए हम चलते हैं इंपरेटिव सेंटेंसेस को बदलने की तरफ, कि अगर इंपरेटिव सेंटेंस आ जाता है कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर तो उसको बदलने का क्या रूल होता है, ठीक है। जैसे हम दो दो इंपरेटिव सेंटेंसेस लिखते हैं, मैंने कहा I said comma inverted comma open the door, ठीक है, ओपन द डोर। एक और लिखते हैं Raj said to me, said to me comma inverted comma give me your pen, ठीक है, इन्वर्टेड कॉमा क्लोज। तो ये दो सेंटेंस है जो कि इंपरेटिव सेंटेंस है। पहले मैं फॉर्मूला बता देता हूं कि इंपरेटिव सेंटेंस को बदलने का फॉर्मूला क्या होता है। देखो रूल्स वही पांच हैं जो मैंने आपको शुरुआत में बताए थे, ये सब बस इनका फॉर्मेट बदल रहा है, ठीक है। फॉर्मूला क्या है इंपरेटिव सेंटेंसेस को बदलने का? सब्जेक्ट लिखोगे सबसे पहले, बोलने वाला, बोलने वाले के बाद तुम लिखोगे, या तो तुम लिखोगे ऑर्डर्ड, ठीक है, या तो तुम लिखोगे सजेस्टेड, ठीक है, या तो तुम लिखोगे रिक्वेस्टेड। ये तीन चीजें, ठीक है। अब इन तीनों में से क्या लिखोगे ये अंदर वाले सेंटेंस को देख के पता चलेगा। जैसे अगर मैं दरवाजा ओपन करने के लिए कहता हूं, कोई छोटा है तो वो मेरा ऑर्डर, वो मेरा ऑर्डर हुआ ना, तो हम यहां पर लिख देंगे ऑर्डर्ड, ठीक है। ये देखो गिव मी योर पेन, अगर हम किसी से पेन मांगते हैं तो हम उससे रिक्वेस्ट करते हैं भाई पेन दे दो यार, तो रिक्वेस्टेड लिखेंगे। तो अंदर के सेंटेंस का सेंस समझना है, अगर रिक्वेस्ट है तो रिक्वेस्टेड, ऑर्डर है तो ऑर्डर्ड, और अगर कोई एडवाइस दी जा रही है तो वो सजेस्टेड में आ जाता है, ठीक है। तो formula subject plus order suggested requested.
अब इसके बाद, ठीक है, अब अगर कोई ऑब्जेक्ट दिया है तो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लिख दोगे, यानी जैसे इसमें मी दिया है तो यहाँ पे मी आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये ध्यान देना, इसके बाद आता है टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस अगर कोई पर्सन है तो उसको बदल दोगे, नहीं तो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लिख दो, ठीक है। जैसे देखो ये रहा फॉर्मूला, अब इस फॉर्मूले पर मैं आपको ये दोनों सेंटेंसेस चेंज करके दिखाता हूं। पहला, I said, said open the door, तो ये हो जाएगा I ordered, I ordered, object है नहीं, ऑब्जेक्ट नहीं लिखेंगे हम। इसके बाद आ रहा है टू, तो आई ऑर्डर्ड टू, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ओपन, और जैसे लिखा है द डोर ऑब्जेक्ट है तो हम ऐसे का ऐसे ही लिख देंगे, I ordered to open the door. कितना सिंपल था। दूसरे वाले को चेंज करते हैं, Raj said to me give me your pen, give me your pen एक सजेशन है, तो मैं कहूंगा, सॉरी रिक्वेस्ट है, तो मैं कहूंगा राज रिक्वेस्टेड, और इसमें ऑब्जेक्ट भी दिया है me, Raj requested me to give, give. अब देखो मी एक फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन है जो कि बोलने वाले के अकॉर्डिंग बदलता है। बोलने वाला यहां पर है राज, मैंने बताया था ना ये वाला formula, son upon one two three, first person subject के अकॉर्डिंग यानी बोलने वाले के अकॉर्डिंग, दूसरा पर्सन ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग और तीसरा पर्सन नहीं बदलता है। तो यहां पर ये फर्स्ट पर्सन है, बोलने वाला राज है, और राज का ऑब्जेक्टिव केस हो जाएगा हिम, इसके लिए हम ही यूज करते हैं और ही का ऑब्जेक्टिव केस होता है हिम, तो हम यहां लगाएंगे him. Raj requested me to give him his pen, his pen. ये देखो योर सेकंड पर्सन है, बोलने वाले के अकॉर्डिंग चेंज होता है, ठीक है, बोलने वाला है मी, तो योर और अच्छा ये यहाँ पे हिस नहीं होता, यहाँ पे होगा माई पेन, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होता है और योर है हमारा पॉजिटिव एडजेक्टिव। तुम देखो मी वाले केस में पॉजिटिव एडजेक्टिव हमारा होता है माई, ठीक है। तो ये दो तरीका था जिससे तुम इंपरेटिव सेंटेंसेस को बदल सकते हो। अब हम चलते हैं आखिरी तरीके के सेंटेंसेस की तरफ, जिसको हम एक्सक्लामेटरी सेंटेंसेस कहते हैं। एक्सक्लामेटरी सेंटेंसेस, ठीक है। एक्सक्लामेटरी सेंटेंसेस को भी बदलने का फॉर्मूला है। क्या फॉर्मूला है? दो फॉर्मूला है। पहला, आप जब भी किसी एक्सक्लामेटरी सेंटेंसेस को इनडायरेक्ट में बदलते हो तो जो फॉर्मूला आप यूज करते हो वो ये है, subject plus exclaimed plus object plus that, और दैट के बाद आप नॉर्मल चेंज कर देते हो जैसे असर्टिव सेंटेंस को चेंज करते हो। ठीक है, अब चलो एक एग्जांपल लेते हैं, देखते हैं इस फॉर्मूले से हमारा वो एक्सक्लेमेटरी का सेंटेंस हो पाता है या नहीं हो पाता। जैसे मैंने कहा I said to him comma inverted comma congratulations, congratulations you topped in the class, you topped in the class. ठीक है, तो इस फॉर्मूले का यूज करते हुए हम इसको इनडायरेक्ट में बदलते हैं। आई का आई ही रहता है, said to will become exclaimed, I exclaimed him, उसके बाद लगाएँगे ऑब्जेक्ट के बाद that, I exclaimed him that, और बाकी नॉर्मल चेंज होगा। बस इस कॉन्ग्रेचुलेशंस को हटा देंगे क्योंकि कॉन्ग्रेचुलेशंस की जगह पर ही हमने एक्सक्लेम्ड वर्ड का यूज किया है। अब कॉन्ग्रेचुलेशन हटाकर बाकी जो है इसको असर्टिव सेंटेंस की तरह बदल दो। You second person है, ये सुनने वाले के अकॉर्डिंग चेंज होगा, हिम के अकॉर्डिंग, हिम का सब्जेक्टिव केस होता है ही, तो I exclaimed him that he, topped verb की सेकेंड फॉर्म है जो कि हैड में बदल जाती है, तो I exclaimed him that he had, top का थर्ड फॉर्म होता है टॉप्ड, क्योंकि हैड के साथ हम थर्ड फॉर्म ही लगाते हैं, इन द क्लास। देखा कितना इजी था, बस इस फॉर्मूले का यूज करो। ठीक है, तो एक्सक्लामेटरी को कैसे चेंज करोगे ये फॉर्मूला, और इंपरेटिव को कैसे चेंज करोगे ये फॉर्मूला, और इंट्रोगेटिव को कैसे चेंज करोगे ये मैंने आपको यहां पर बता दिया। इस क्वेश्चन भी मैंने सॉल्व किया। तो this is all about from my side. ठीक है, मैंने आपको असर्टिव सेंटेंस से लेके एक्सक्लामेटरी सेंटेंसेस तक अगर reported speech में आता है तो उसको कैसे चेंज करते हो ये मैंने बता दिया। अब आपका काम है कि इस वीडियो को कितना फास्ट करके देखते हो, कितना स्लो करके देखते हो, ए टू जेड जानकारी आपको मिल गई है। एक गारंटी है, अगर आपको इस वीडियो में पूरी चीजें समझ में आ गई तो reported speech का जो क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में एक नंबर एक नंबर करके दो क्वेश्चन पूछा जाता है, ये दोनों कर लोगे। तो मिलते हैं एक और टॉपिक पर। Educational Hix के साथ बने रहिए और ऐसे ही डिटेल्ड और इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए Educational Hix सब्सक्राइब कर लो। Till then bye bye, love you all यार, जय हिंद।